हेलो एवरीवन स्वागते आप लोगों का मेरी यूटूब चैनल LWT जॉप में पर्मनेंट सरकारी सिक्षक भरती का नया नोटिफिकेशन अधीनस्त सेवा चैन आयोग के द्वारा जारी किया गया है सेलरी काफी अच्छी इसमें बनेगी सहायको सिक्षक के पदों पर ये वेकेंसी आई है लास्ट डेट दस दिसंबर रहेगी इसमें जो है बीएड वाले डीएड डीएड बीटीसी बीएसटीसी वाले जो है कैनिरेट आविदन कर सकते हैं सेलरी की अधि हम बात करें तो ऑफिशल वेबसाइट पर जाकर अगर आप देखते हैं तो यहां पर सेलरी जो है लिएड शिक्स के अकॉर्डिंग रहेगी 35,400 से लेकर 1,12,400 ठीक है तो 60,000, 65,000 से अधिक जो है सेलरी बनने वाली है आयू सीमा 21 से 42 वर्स तक कैनिरेट आविदन कर सकते हैं पद का स्वरूप जो है आ राजपत्रित है अंसदाई पैंशन युक्त है जब पैंशन है तो मतलब इस्थाई नौकरी रहेगी इसमें कौन-कौन आविदन कर पाएंगे तो इसमें जो है अगर आपके पास माननेता प्राप्त सरकार्द ऑरा माननेता प्राप्त दूए वर्सिय प्रारंबिक सिख्षा सास्त्र में डिप्लॉमा । बीएल एड है या फिर इस्पेशल एजूकेशन में दो वर्ष का डिप्लोमा है तो आप यहाँ पर अप्लाए कर सकते हैं सहायक अध्यापक प्राइमरी टीचर के लिए कुल पदों की संख्या इसमें पंदरा है जिसमें आरक्षन श्रेनी भी जो है इसमें दी गई हैं किस वर्ग में जो है कितने पद हैं ठीक है दूसरा सहायक अध्यापक एल्टी कंप्यूटर टीचर की वेकंसी है कुल पद जो है 12 है इसमें सैलरी लेवल 7 के अकॉर्डिंग रखी गई है 44,900 से लेकर 14,2400 आयू सीमा इसमें वही है 21 से लेकर 42 यर तक के कैंडिडेट आविदन कर सकते हैं पद का स्वरूप जो है थोड़ा सा गलती हो गई होगी और आज पत्रिद क्योंकि पैंशन युक्त है तो पैंशन देंगे इसका मतलब तो पर्मनेंट नौकरी है रिटायर होने के बाद ही जो पैंशन मिलती है अनिवारे अहरता जो है कंप्यूटर टीचर के लिए बियड बियड जरूरी है ग्रेजुएशन आपने कर रखा हो और बियड ठीक है कंप्यूटर साइंस विसे के साथ में ग्रेजुएट हों आप या फिर बीसीय उपादी है साथ में बियड आपका होना जरूरी है यहाँ पर बीटेक और बीई उपादी वाले भी आविधन कर सकते हैं जो प्रेसिक्षन पाटेक्रम है वो रास्ट्री अध्यापक सिक्षा परिशाद से माननिता प्राप्तो होना जरूरी है अब यह वेकेंसी जो है कहां से आई है तो पहले भी जो है वीडियो बनाया गया है उत्राकंड अधीनस्त सेवा चैन आयोक के द्वारा यह वेकेंसी जारी की गई ग्रुप C की सेधी भरती है विज्यापन प्रकाशित हुआ था तब मैंने वीडियो बनाया था 8 नवंबर 2024 को ओनलाइन आवेदन का प्रोसेस 14 नवंबर से स्टार्ट है लास्ट डेट ध्यार में रखें 10 दिसंबर अगर किसी कैनिडेट को नहीं पता है जिन्होंने अप्लाए करना है तो पूरा जो है नोटिफिकेशन पढ़ लेंगे और उसके बाद जो है अप्लाए करने के लिए यहाँ पर ओफिशल वेबसाइट पर आप आकर देखेंगे हाउ टो अप्लाए कैसे अप्लाए करना है पूरे जो है दिसा निर्देश दिये गए है इनको सबको पढ़ना है उसके बाद जो है अप्लाए करना है ठीक है अभी मैं आप लोगों को बता दूँगी नोटिफिकेशन वगरे सारी चीज़े कहां से आप चेक करेंगे तो कुल जो है 27 पदों पर वेकेंसी है 15 जो है प्राइमरी के हैं और कम्पीटरों सिक्षा के 12 रिक्तपद है इसमें जो है सिलेक्षन कैसे रहेगा तो बिल्कुल पर्मारेंट सरकारी नोकरी है लिखित परिक्षा का पाठे क्रम, उत्तर प्रक्रिया सारी चीज़े इनों ने दी है सों अंकों का वस्तूनिस्ट प्रकार का जो है यानि अब्जेक्टिव टाइब विद मल्टिपल चोईस दो घंटे की प्रतियोगी परिक्षा होगी आयू सीमा आपको बता दी है आविदन हेतु पात्रता इसमें जो है इनोंने लिखाए कि अभ्यर्ति का उत्रगन राज्य में किसी सेवा योजन कार्याले में आविदन पत्र प्राप्ती की अंतिम तिती तक पंजीकरण होना जरूरी है यहाँ पर इनोंने तीन सर्तें लिख दी है पहले भी आपको बताया था कि तीन सर्तें जो है आप जरूर पढ़ लें जिनके पास जो है राज्य का मूल निवास या स्थाई निवास प्रमान पत्र नहीं है तो यहाँ पर आविदन पत्र की लास्ट डेट जो की 10 दिसमबर है उससे पहले उत्रगन राज्य में किसी सेवायोजन कारेले में रजिस्ट्रेशन करवाले ठीक है अगर आप जो है उत्रगन से बाहर राज्य के कैंडिडेट हैं तो और जो उत्रगन के जो कैंडिडेट हैं तो मूल निवास या स्थाई निवास प्रमान पत्र जो है आपका होगा अपलाए कर सकते हैं तीसरा ओप्शन इननों ने दिया है कि उत्रगन लोग सिवायों के परिदी के बाहर ग्रुप गय के समूंग गय के सीधी बरती के पदों पर भरती है तो आवेदन करने के लिए वही अभ्यरती पात्र होगा जिसने हाई स्कूल इंटर्मीडियेट या इनके समकर्स इस्तर की सिख्षा उत्रगन राजे में स्थित माननेता प्राप्त संस्थानों से उत्तिर की हो ठीक है तो यहाँ पर इनों ने लिखा है कि अनिवार्य और वांजनी एर्थाओं में से एक होनी जरूरी है कोई एक जो है तीनों में से हो तो अभी आप समझ के होंगे कि अप्लाए कर सकते हैं किसी भी राज्य के कैंडिरेट भारत का नागरिक हो इसमें जो है एप्लिकेशन फीस भी आपकी लग रही है जो अनारक्षित वर्ग के या उत्राखंड के अन्य पिछला वर OBC कैंडिरेट है तो 300 रुपीस जो है इसमें एप्लिकेशन फीस है और जो SC, ST, EWS की कैंडिरेट है उत्राखंड के उनकी 1.500 रुपे फीस है दिव्यांग भीहरतियों की 1.500 रुपे है और अनात की 0 है ठीक है बाकी आविदन पत्र भढ़ने से पहले दिशा निर्देश पूरे पढ़ लेने है आपको तो यह पूरा जो है नोटिफिकेशन था अब चलिए आप लोगों को बता देती हूं ओफिशिल वेबसाइट पर जैसे ही आएंगे आप याप गूगल पर सर्च कर लेंगे www.sc.uk.gov.in यहाँ पर अगर आप क्लिक करेंगे तो अप्लाइ करने का ओप्शन आपको इसी में मिलेगा इस तरीके से ठीक है सबसे पहले जो है ओनलाइन आविदन पत्र भढ़ने हितु निर्देश दिये गए है रजिस्टेशन करना है उसके बाद एजुकेशनल अदर डिटेल्स फिल करनी है अप्लोड फोटो सिगनेचर है मेक पेमेंट लास्ट में प्रिंट एप्लिकेशन ठीक है और जो है नोटिफिकेशन आप कैसे पढ़ सकते हैं तो यहीं पर जो है थोड़ा नीचे देखेंगे आकर यह देखिए यह लिखा है पद नाम सहायक अध्यापक प्रैमरी वह सहायक अध्यापक ल्टी कंप्यूटर सिक्षा के रिक्त पदों के लिए विज्यापन हितु क्लिक करें इस पर जो है क्लिक करके पूरा नोटिफिकेशन जो है आप लोग रीड कर सकते हैं तो लास्ट डेट जो है इसमें 10 दिसंबर 2024 है और लिखित परिक्षा की जो डेट डिसाइड की गई है 23 फरवरी 2025 चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट वेकेंसी के साथ किसी भी राज्य की वेकेंसी होगी सभी कवर की जाएगी थेंक यू